सल्मान खान का शो विकबोस 14 काफी वक्त से चर्चा में है हाल ही में शो का पहला प्रोमो रीलीस किया गया जिसमें नए नाम के साथ नए फोर्माट की और भी इशारा किया गया रिपोर्ट के अनुसार विग बोस 14 यानि के विग बोस 2020 के लिए कंटेसंस लगभग तैय हो चुके हैं लेकिन अभी भी पाटिस्पेट्स को लीकर कई खबरे आ रही है ऐसी ही एक खबर पॉपुलर कोमेडियन और एक्टर सुनील ग्रोवर को लेकर भी आ रही है कोई मोई की रिपोर्ट के अनुसार चिप सुनील ग्रोवर से पूछा गया कि क्या वो सल्मान के शो विग बोस 14 का हिस्सा बनेगे तो उन्होंने कहा अभी उनका शो में एंट्रिक करने का कोई इरादा नहीं है और ना ही भविश्य में वो विग बोस का हिस्सा बनना चाते हैं सुनील ग्रोवर ने कहा निजी जिन्देगी में मैं बहुत बोरिंग हूँ इसलिए मुझे नहीं लगता कि मैं विग बोस के घर में कोई मसला दे पाऊंगा घर के अंदर आपको वैसा ही रहना पड़ता है जैसे आप हो और मैं खुद को दिल्चस्प आदमी नहीं समझता बता दे के सुनील ग्रोवर सल्मान कान के साथ भारत में काम कर चुके हैं इसके लावा बिग बोस 13 के कुछ एपिसोद में बत्तोर महमान एंटर्टेन करने भी पहुचे थे फिलहाल वो अपने नए कॉमेडी शोव गेम्ज और फिल्मस्तान को लेकर जाजावे हैं सुनील जल्द ही इस शो के शूटिंग शुरू करने वाले हैं शो में शिलपाशिन दे उपास ना सिंग और सुगन्दा मिश्रा भी नजर आएंगी बिग बोस 14 की बात की जाए तो साहिल सलाधिया और हमारी बहुत सिर्थ फेम आक्टर चाहत पाड़ने इस शो के ओफर को रिजेक्ट कर चुकी हैं चोधवे सीजन में जो कंटेस्टेंट नजर आ सकते हैं उनमें शामल हैं श्रीरीन मिर्जा, जान खान, विवियन डसेना, निया शर्मा, शांती प्रिया और जैस्मीन भसीन के नाम सामने आ रहे हैं अगर आप बिग बोस 14 से टुड़ी हर एक अबडेट टाइम लिए यूही बाना चाहते हैं तो चैनल के साथ बने रहीए सब्सक्राइब करे हमारा चैनल, ऐसी ही लेटेस्ट और इंटरस्टिंग नीज के लिए